बेशक परिवहन मंत्री के आश्वासन के बाद हिमाचल प्रदेश परिवहन निगम ड्राइवर यूनियन ने अपनी हड़ताल स्थगित कर दी है, लेकिन सवाल यही है कि 1500 करोड़ रुपए से ज्यादा के घाटे में डूब चुका HRTC प्रबंधन मौजूदा और रिटायर हो चुके कर्मचारियों की लगभग 800 करोड़ की देनदारी कहां से चुकाएगा। सच्चाई ये है कि HRTC की लंबे समय से आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया जैसी स्थिति है, यानी इनकम कम और खर्चा अधिक होने से प्रत्येक महीने की सैलरी देना भी निगम के लिए मुश्किल हो गया है। कोरोना काल में दो साल तक बसें नहीं चलने से निगम को 750 करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान झेलना पड़ा। जब बसें चली तो कोरोना संक्रमण के डर से कम लोग बसों में बैठ रहे थे। अब प्रत्येक महीने निगम को पैंसठ से 70 करोड़ की आय हो रही है, जबकि खर्चा 80 से 85 करोड़ रुपए के बीच में हो रहा है। इसकी मार निगम के लगभग 12,000 कर्मचारियों और पैंसठ सौ के करीब पेंशनर पर पड़ रही है। सरकार भी इस उपक्रम को पर्याप्त वित्तीय मदद उपलब्ध नहीं करवा पा रही है, क्योंकि राज्य सरकार पर खुद लगभग पैंसठ हजार करोड़ रुपए का कर्ज हो गया है। हिमाचल के लोगों की लाइफलाइन कहलाने वाली HRTC प्रतिदिन कर्ज के बोझ तले दब रही है। यही वजह है कि निगम के कुछ कर्मचारियों को 2006 के लाभ भी नहीं मिल पाए हैं। निगम कर्मचारी समय-समय पर सड़कों पर उतरकर विरोध करते रहे, लेकिन सरकार के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। घाटे के कारण उचित मरम्मत न होने से निगम की बसें भी जगह-जगह हांफने की खबरें लंबे समय से सुर्खियां बटोरती रही है। अब कैबिनेट ने सरकारी बसों में महिलाओं को किराए में 50 फीसदी छूट देने का ऐलान किया है। इसकी भरपाई कौन करेगा, सरकार ने इसका कोई उल्लेख नहीं किया है। इससे पहले महिलाओं को बस किराए में 25 फीसदी छूट थी, लेकिन इसे मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने 50 फीसदी करने का ऐलान किया है। इससे सालाना कई करोड़ का अतिरिक्त वित्तीय बोझ HRTC पर पड़ने वाला है। हिमाचल प्रदेश में रेल और हवाई परिवहन की नाममात्र सुविधा होने से सारा भार सड़क मार्ग से यातायात पर पड़ता है। सरकारी सेक्टर में हिमाचल पथ परिवहन निगम जनता को यात्रा सुविधा देता है, लेकिन निरंतर घाटे से HRTC की आर्थिक गाड़ी पंचर हो रही है। आलम यह है कि परिवहन निगम चालकों और परिचालकों को समय पर वेतन तक नहीं दे पाता। ऊपर से राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए किराए में 25 फीसदी और छूट देने का ऐलान किया है। बीते कल ये फैसला लागू हो गया है। अब परिवहन निगम की बसों में महिलाओं को किराए में 50 फीसदी छूट मिलेगी।
कर्मचारियों का बकाया वेतन और ओवरटाइम की देनदारी चुकाने के लिए सरकार ने हाल ही में परिवहन निगम को 110 करोड़ रुपए लोन की गारंटी दी है, लेकिन जिस तरह से हिमाचल पथ परिवहन निगम का घाटा है और उसके सर पर देनदारी है, इससे 110 करोड़ की रकम ऊंट के मुंह में जीरे की तरह है। परिवहन निगम की प्रदेश भर में मौजूदा वर्कशॉप में तकनीकी कर्मचारियों की भी कमी है। HRTC के पास नई भर्ती करने की कोई नियत साफ नजर नहीं आ रही है। ऐसे में परिवहन निगम को अपनी आर्थिक गाड़ी खींचना मुश्किल हो रहा है। वहीं हिमाचल के परिवहन मंत्री का कहना है कि हिमाचल पथ परिवहन निगम में जो भी कमियां हैं उन्हें हिमाचल सरकार पूरा करेगी, लेकिन मंत्री जी ये भूल गए कि हिमाचल सरकार खुद कर्जे में डूबी है।